नमस्कार, studyiq pcs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम Divyansh Shukla है और मैं आप सभी के लिए environment ecology की क्लासेस डेली 10 से 11 एएम के बीच में सुबह लेकर के आता हूं। इन क्लासेस का उद्देश्य आपकी आने वाली जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं, चाहे वो किसी स्टेट सर्विस की आप प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो, इन सब के लिए environment ecology से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को लेकर के आना और उनको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझाना और इसके साथ साथ कुछ क्वेश्चंस आपको सॉल्व कराना जो यूपीएससी में या UPPCS के एग्जाम्स में प्रीवियसली पूछे गए हैं, ऐसे कुछ क्वेश्चंस को लेकर के हम लोग आपके सामने आते हैं। ठीक है, तो जितने भी क्लासेस इससे पहले गई हैं उन सब की प्लेलिस्ट बनी हुई है। आप studyiq pcs चैनल में जाकर के प्लेलिस्ट सेक्शन को खोल करके उसमें environment ecology की क्लासेस को आप देख सकते हैं। सीक्वेंस में सारी क्लासेस हैं। आज की जो हमारी क्लास है, आज की जो हमारी क्लास है वो क्लास है Ecological Pyramids के ऊपर। Ecological Pyramids क्या होते हैं, आइए इनको जानते हैं। सो Ecological Pyramids को समझने से पहले हमको कुछ बेसिक से टर्म समझने पड़ेंगे, कुछ डेफिनेशन समझनी पड़ेंगी। जैसे इनमें सबसे इंपॉर्टेंट है फूड चेन। फूड चेन क्या होती है? Ecological पिरामिड को समझने <coughs> सॉरी <coughs> से पहले हमें फूड चेन समझना पड़ेगा। देखो, फूड चेन जो होती है बेसिकली ये प्रोड्यूसर यानी उत्पादक, प्रोड्यूसर से लेकर के जो कंज्यूमर होता है यानी उपभोक्ता, सो बेसिकली उत्पादक और उपभोक्ता यानी प्रोड्यूसर और कंज्यूमर के बीच के एनर्जी के ट्रांसफर को हम फूड चेन से दिखाते हैं। जैसे मैं एग्जांपल आपको एक बताता हूं, जैसे किसी भी जगह पर एक घास का मैदान है, उस घास को खाने के लिए बहुत से तरह-तरह के जीव जंतु आएंगे। फॉर एग्जाम्पल कोई टिड्डा, कोई ग्रास होपर उस ग्रास को खा रहा है। सो, अगर कोई ग्रास को खा रहा है, कोई ग्रास होपर, कोई ग्रास होपर खा रहा है इस ग्रास, ग्रास को, और उस ग्रास होपर को खा रहा है फ्रॉग यानी मेंढक, उस मेंढक को खा रहा है कोई स्नेक यानी सांप, और उस सांप को खा रहा है ये हॉक यानी ये ईगल या हॉक <clears throat> या जो भी बाज है। जब ये बाज मरता है तो इसको खा जाता है फंगस, फंगी, बैक्टीरिया, इसको सड़ा गला देता है और वापस से इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स में मिला देता है। सो इसको बोलते हैं फूड चेन, मतलब एनर्जी का ट्रांसफर एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल तक।
एक स्तर से दूसरे स्तर तक, पोषण के एक लेवल से दूसरे लेवल पर एनर्जी का ट्रांसफर जो एक सीधी श्रृंखला में होता है, एक सीरीज के फॉर्मेट में होता है, उसे हम बोलते हैं फूड चेन। सो यहां पर ग्रास क्या है? ग्रास इज अ प्रोड्यूसर, क्योंकि ग्रास क्या कर रही है, ये सनलाइट, वाटर, एयर, इन सबको लेकर के, ऑक्सीजन को लेकर के फूड बना रही है। इसके साथ साथ ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं, जो मिनरल्स हैं, इसको जो मिट्टी से मिल रहे हैं उसको भी ले रही है। तो ये बेसिकली जो हमने आपको पहली क्लास में बताया था, अबायोटिक सब्सटेंसेस को बायोटिक में कन्वर्ट कर रही है। समझ रहे हैं ना? अबायोटिक सब्सटेंसेस को <coughs> सॉरी अबायोटिक सब्सटेंसेस को किसमें कन्वर्ट कर रही है? बायोटिक में। यानी जिनमें जीवन नहीं है, जिनमें जीवन नहीं है, उन चीजों को पेड़ पौधे किसमें कन्वर्ट करते हैं? जीवन में। इसीलिए ट्रीज या पेड़ पौधे हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं, क्योंकि एकमात्र ऐसी प्रजाति है जो अजीव या निर्जीव चीज को जीवन दे सकती है, जीवन में कन्वर्ट करती है। कौन है ये? ये हमारी वेजिटेशन है, वनस्पति। अब इसमें ग्रासेस आ जाएंगे, ट्रीज आ जाएंगे, श्रब्स आ जाएंगे। तो ये सब क्या करते हैं? अबायोटिक सब्सटेंसेस लेते हैं। अबायोटिक का मतलब जो अजैविक है, अजीवन है, जिनमें जीवन नहीं है, जैसे कि सनलाइट, ये सनलाइट लेंगे, ये वाटर लेंगे, water is also a abiotic substance, ये सॉइल, ये एयर, इन सब को लेकर के ये क्या बना देंगे? बायोटिक सब्सटेंस बना देंगे। यानी ग्रास जो है ये बेसिकली क्या कर रही है? अबायोटिक को बायोटिक में कन्वर्ट कर रही है। सो ग्रास को इसीलिए बोला जाता है ये प्राइमरी प्रोड्यूसर है। क्या है? प्राइमरी प्रोड्यूसर, प्राथमिक उत्पादक है ये, ये है प्राथमिक उत्पादक। यहां तक आई होप आप सभी को क्लियर होगा। सो बेसिकली फूड चेन क्या होती है? फूड चेन का मतलब है प्रोड्यूसर से लेकर के कंज्यूमर तक की जो श्रृंखला होती है, भोजन की श्रृंखला, उसको हम बोलते हैं फूड चेन या खाद्य श्रृंखला या भोजन श्रृंखला। ओके, नाउ अब हम नेक्स्ट पॉइंट पे मूव करते हैं जो हमको समझना है, वो है food web. Basically food web का क्या मतलब क्या होता है? जब कई सारी फूड चेन्स आपस में बहुत ही कॉम्प्लेक्स तरीके से मिल जाती हैं। जैसे जरूरी नहीं कि घास को सिर्फ टिड्डा ही खाए, कोई ग्रास होपर ही खाए, ग्रास को खरगोश भी खा सकता है, हिरण भी खा सकता है, और भी तमाम तरह के जीव जंतु, चूहे वगैरह ये सब भी खा सकते हैं। सो एक प्रोड्यूसर को कई सारे जीव खा सकते हैं, ये हमको पता है। एक प्रोड्यूसर को, एक प्रोड्यूसर जैसे ग्रास है, इसको कई सारे जीव खा सकते हैं, इसको हिरण भी खा सकता है, इसको चूहा भी खा सकता है, इसको खरगोश भी खा सकता है, और इसको टिड्डा भी खा सकता है।
अब इस टिड्डे को एक मेंढक खा सकता है या एक सांप खा सकता है या एक नेवला खा सकता है, मोंगूज। ऐसे बहुत सी चीजें हो सकती हैं। इसी तरह से इस खरगोश को भी कई सारे प्रेडेटर्स हंट कर सकते हैं। कोई चीता खा सकता है इसको, कोई भेड़िया खा सकता है, कोई लोमड़ी खा सकती है, कोई कुत्ता मार के खा सकता है, कोई बिल्ली मार के खा सकती है। सो आप देख रहे हैं ना, फूड चेन का मतलब है कि एक सीक्वेंस में, एक सीरीज में सीधी श्रृंखला, जबकि फूड वेब का मतलब है कॉम्प्लेक्स श्रृंखला, एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स सीरीज। जब कई सारी फूड चेन्स आपस में मिल जाएं तो फूड वेब बना देती हैं। जैसे यहां पर हमने देखा कि इस हिरण को यह भालू भी खा रहा है, इस भालू को, और ये भालू इसको भी खा सकता है, ठीक है। इसके बाद <clears throat> ये हिरण जो है, जब ये हिरण मरेगा, डिकम्पोज होगा, तो इसको फंगस खाएगा, बैक्टीरिया खाएंगे। ये जो फल और फूल हैं, इनको ये हिरण खा सकता है, इनको ये भालू भी खा सकता है, इनको ये चिड़िया भी खा सकती है, इनको ये चिपमंक यानी कि ये गिलहरी भी खा सकती है, ठीक है, इसको ये टिड्डा भी खा सकता है। सो बहुत ही कॉम्प्लेक्स <coughs> पैटर्न जब एक साथ मिल गया है तो उसको बोलते हैं क्या, फूड वेब। यहां तक आई होप आप सभी को समझ में आया होगा फूड चेन और फूड वेब क्या होती है। नेक्स्ट अब बात करते हैं ट्रॉपिक लेवल की। Trophic level is very important thing. Trophic level की बात करते हैं, देखते हैं ट्रॉपिक लेवल क्या होता है। सी, ट्रॉपिक लेवल का मतलब होता है, ट्रॉपिक का मतलब होता है जो ट्रॉफी होता है, ये वर्ड होता है ट्रॉफी, और ट्रॉफी का मतलब होता है ट्रॉफी, जिसका मतलब होता है नरिशमेंट। नरिशमेंट ये होता है ट्रॉफी का मतलब। तो ट्रॉपिक लेवल का मतलब होता है कि नरिशमेंट का लेवल, मतलब एक भोजन में एक पोषण स्तर बोलते हैं इसको, ट्रॉपिक लेवल को बोलते हैं पोषण का स्तर, जो पोषण स्तर है, मतलब प्रोड्यूसर से लेकर के, उत्पादक से लेकर के उपभोक्ता तक कई सारे ट्रॉपिक लेवल्स हो सकते हैं, कई सारे पोषण के स्तर हो सकते हैं। जैसे, जैसे हम बात करें ट्रॉपिक लेवल की, तो सपोज करो बहुत सारी घास है, 100 किलोग्राम घास है, इसको खाया 20 किलोग्राम के एक हिरण ने, और इस 20 किलोग्राम के एक हिरण को खा लिया एक बीस, इस 20 किलोग्राम के एक हिरण ने। अब ऐसे कई सारे 20-20 किलोग्राम के हिरण को खा गया एक चीता, ठीक है, और ऐसे कई सारे चीतों को खा गया एक शेर। सो ये आप देख रहे हैं, ये अलग-अलग पोषण के स्तर निकल करके आ रहे हैं कि इसमें सिर्फ ग्रासेस हैं, इसमें सिर्फ घास है, इसमें सिर्फ ग्रासेस हैं, इसमें सिर्फ हिरण है यानी डियर है, इसमें सिर्फ डीर है, इसमें सिर्फ चीता है, और यहां सिर्फ लायन। सो इस तरह से एक आपको ट्रॉपिक लेवल अलग-अलग दिख रहे हैं, पोषण की अलग-अलग श्रृंखलाएं दिख रही हैं, इसी को बोलते हैं ट्रॉपिक लेवल, नरिशमेंट का लेवल या पोषण का स्तर। A trophic level is the representation of energy flow in an ecosystem, कि एनर्जी कैसे घास से इस हिरण में जा रही, हिरण से चीते में जा रही, चीते से शेर में जा रही है। So this is known as trophic level. I hope आपको यहां पर समझ में आ गया होगा कि ट्रॉपिक लेवल क्या है। ट्रॉपिक लेवल का मतलब पोषण का वो स्तर जिसमें एनर्जी या ऊर्जा एक स्तर से दूसरे स्तर पर ट्रांसफर होती है। This is known as trophic level. ठीक है, ये कुछ बेसिक चीजें थी जिनको हमको समझना था। अब हम बात करते हैं पिरामिड की कि पिरामिड होता क्या है। देखो बेसिकली कई सारे ट्रॉपिक लेवल्स को मिलाने पर ही पिरामिड का निर्माण होता है। जैसे हमने बताया एक ट्रॉपिक लेवल, जैसे हमने आपको बताया एक ट्रॉपिक लेवल ये है, एक पोषण का स्तर ये है जिसमें केवल और केवल घास है। इसके बाद एक ट्रॉपिक लेवल ये है जिसमें केवल और केवल खरगोश हैं। इसके बाद एक ट्रॉपिक लेवल ये है जिसमें केवल और केवल लोमड़ी है, या फिर आप मान लीजिए कि कोई वुल्फ है, कोई भेड़िया है। और इसके ऊपर एक लेवल है जिसमें सिर्फ लॉयंस है, और इसके ऊपर एक लेवल है जिसमें सिर्फ मैन है। तो ये आपको एक पिरामिड का शेप यहां पर दिख रहा होगा। This is known as ecological pyramid. अब ये क्या बताता है? ये बताता है कि कैसे एनर्जी एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, और इस तरह से ट्रांसफर होती है। तो ट्रॉप, तो पिरामिड बेसिकली ट्रॉफिक लेवल के ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, अलग-अलग स्तर होते हैं, श्रृंखलाएं जब एक साथ हम मिला देते हैं तो पिरामिड का निर्माण हो जाता है, जो ये बताता है कि ऊर्जा का स्थानांतरण कहां से कहां की तरफ हो रहा है। अब हम बात करते हैं कि जो पिरामिड्स हैं ये कितने प्रकार के होते हैं। So let's talk about the types of ecological pyramids. See, ecological pyramids जो होते हैं they are of three types. Ecological pyramid जो होते हैं वो तीन तरह के होते हैं, ये आपको समझना पड़ेगा यहां पर। एक तो होता है पिरामिड ऑफ <coughs> सॉरी नंबर, संख्या का पिरामिड। दूसरा होता है पिरामिड ऑफ बायोमास। तीसरा होता है पिरामिड ऑफ एनर्जी, ऊर्जा का पिरामिड। ये तीन तरह के पिरामिड्स होते हैं। अब नंबर का पिरामिड, बायोमास का पिरामिड और ऊर्जा का पिरामिड, इसको हम सीक्वेंस में समझते हैं, एक श्रृंखला में, एक क्रम में समझते हैं। चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं पिरामिड ऑफ नंबर, ये कैसे वर्क करता है।
पिरामिड ऑफ नंबर का मतलब इस पिरामिड से हमें ये शो होता है, ये दिखता है कि पिरामिड के ट्रॉपिक लेवल पर कितने मेंबर्स हैं और जब ऊर्जा का स्थानांतरण हो रहा है तो मेंबर्स घट रहे हैं कि बढ़ रहे हैं। जैसे पिरामिड ऑफ नंबर का मतलब, जैसे यहां पर घास है, देख रहे हैं आप, सबसे निचले स्तर पर ग्रासेस हैं, घास है, और घास बहुत सारी है, कोई एक घास नहीं है, बल्कि आप अगर किलोग्राम के हिसाब से देखेंगे तो हजारों ग्राम, हजारों किलोग्राम हो सकती है। अगर आप पर्टिकुलर घास के हिसाब से देखेंगे तो लाखों करोड़ों घास के जो पौधे हैं वो हो सकते हैं। इन घास के पौधों को जो टिड्डे खा रहे हैं, सो एक टिड्डा सपोज करो दिन भर में दो सौ ग्राम घास खा जाता है या सौ ग्राम घास खा जाता है या बीस ग्राम घास खा जाता है। एटलीस्ट अपने शरीर के वजन से ज्यादा घास तो अपने जीवन के कार्यकाल में वो खा ही जाएगा। इसका मतलब है कि यहां से घास से कम होगा नंबर किसका, टिड्डों का। अब ये एक चूहा कई सारे टिड्डों को खा जाता है, इसका मतलब टिड्डों का नम, चूहों का नंबर जो होगा ये टिड्डों से कम होगा। इसी तरह से एक सांप अपने जीवन काल में कई सारे चूहों को खा जाता है, इसी तरह से एक मोर अपने जीवन में कई सारे सांपों को खा जाता है। इसका मतलब नंबर्स की जब हम बात करते हैं तो नंबर नीचे से ऊपर की तरफ डिक्रीज हो रहा है और ये जो पिरामिड है ये अपराइट बन रहा है। अपराइट का मतलब सीधा पिरामिड बन रहा है, ये पिरामिड सीधा हो रहा है। इसका मतलब यहां सबसे ज्यादा मेंबर्स हैं, उसके बाद मेंबर्स इससे कम, फिर उससे कम, और सबसे टॉप में सबसे कम मेंबर्स हैं। सो बेसिकली ये स्टार्ट होता है कहां से, प्रोड्यूसर से, क्योंकि ग्रास क्या है, प्रोड्यूसर है, उत्पादक है। और ये ग्रेजिंग फूड चेन का एग्जांपल है। ये ग्रेजिंग फूड चेन का मतलब है जहां पर ग्रेजिंग होती है, जो चरवाहा वाली, जो चारा जो पशु चरते हैं उसकी वाली ग्रेजिंग फूड चेन है ये, ठीक है। तो इसमें घास से स्टार्टिंग हुई। तो यहां पर आपने देखा कि कैसे नंबर ऑफ पिरामिड जो होता है वो हमेशा कैसा होता है, ये अपराइट हो रहा है। किसका, ये है ग्रेजिंग फूड चेन का। या अगर सरफेस की बात करें, हम भूमि की बात करें, तो भूमि में पिरामिड जो होगा हमेशा अपराइट होगा, यानी सीधा पिरामिड बनेगा, क्योंकि निचले वाले पोषण स्तर से ऊपर की तरफ जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे नंबर ऑफ मेंबर्स कम होते जाते हैं। यहां नंबर ऑफ मेंबर ज्यादा, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम, इस तरह से पिरामिड बनना है तो सीधा पिरामिड बनना है। अभी सोचो यहां मेंबर्स कम होते, उससे ज्यादा यहां होते, उससे ज्यादा यहां होते, उससे ज्यादा यहां, तो ये पिरामिड बनता, लेकिन ये उल्टा बनता, ऐसे पिरामिड बनता। इसको बोलते हैं इन्वर्टेड पिरामिड या उल्टा पिरामिड, ठीक है। ये है सीधा पिरामिड या अपराइट पिरामिड, ठीक है। तो अब बात करते हैं यहां पर, ये तो हो गया हमारा, ये तो हो गया हमारी लैंड के हिसाब से या हमारी ग्रेजिंग फूड चेन के हिसाब से पिरामिड। अब अब बात करते, बात कर लेते हैं कि कैसे एक्वेटिक पिरामिड कैसे वर्क करता है या जी जो जलीय पिरामिड है वो कैसे वर्क करता है। जलीय पिरामिड में आप देख रहे होंगे यहां पर, यहां पर कुछ फाइटोप्लैंक्टन्स हैं। फाइटोप्लैंक्टन का मतलब जो <clears throat> समुद्र में या जलीय, जलीय स्थानों पर पौधे पाए जाते हैं उनको बोलते हैं फाइटोप्लैंक्टन, जो अपर सरफेस के लेवल पे या निचले लेवल पर पाए जाते हैं, उनको बोलते हैं फाइटोप्लैंक्टन। बेसिकली ये पादप होते हैं, पौधे होते हैं, मेरीन प्लांट्स होते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स। इन फाइटोप्लैंक्टन को खाती हैं छोटी छोटी मछलियां। तो <coughs> सॉरी, तो एक छोटी मछली अपने जीवन काल में कई सारे फाइटोप्लैंक्टन खा जाती है। इसका मतलब नंबर ऑफ फिशेस कम होंगी फाइटोप्लैंक्टन के नंबर से, यानी फाइटोप्लैंक्टन का नंबर ज्यादा होगा, फिर छोटी मछलियों का नंबर उससे कम होगा। अब एक बड़ी मछली अपने जीवन काल में कई सारी छोटी छोटी मछलियों को खा जाती है। फिर एक बगुला जो होता है ये अपने जीवन काल में कई सारी इन मछलियों को खा जाता है। इसका मतलब चाहे एक्वेटिक की बात करें चाहे हम ग्रेजिंग फूड चेन की बात करें, दोनों में ही नंबर का पिरामिड हमको सीधा देखने को मिल रहा है। मतलब नंबर ऑफ मेंबर्स की बात करें तो नीचे से ऊपर की तरफ डिक्रीज होते हैं, घटते हैं, इसीलिए ये पिरामिड हमको उल्टा मिलता, सीधा मिलता है। ठीक है, यहां तक सबको क्लियर होगा आई होप। अब हम बात करते हैं पिरामिड ऑफ, ये तो नंबर का पिरामिड हो गया। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पिरामिड जो हमारा है वो है पिरामिड ऑफ नंबर इन्वर्टेड कब हो सकता है, उल्टा कब हो सकता है। अभी तो हमने सीधा पिरामिड किया, अभी उल्टा भी हो सकता है पिरामिड ऑफ नंबर। ऐसा भी हो सकता है कि नीचे जो है मेंबर्स की संख्या कम रहे और इसके ऊपर एक ही मेंबर पर कई सारे जीव आश्रित हों, फिर इन कई सारे जीवों पर और कई सारे जीव आश्रित हों, फिर इन कई सारे जीवों पर और कई सारे जीव आश्रित हों, ऐसा भी हो सकता है। जैसे एग्जाम्पल की हम बात करें तो एक पेड़ होता है, एक बड़ा कोई पेड़ है, अब उस पेड़ को खाने के लिए हजारों लाखों कीट पतंगे आएंगे, चींटियां आएंगी और भी बहुत सारे जीव जंतु आएंगे, कई सारी चिड़ियां उसमें घर बना करके रहेंगी, उनके फल को खाएंगी। तो ऐसे करके एक पेड़ के ऊपर कई सारी चिड़ियों का जीवन है और इन जीवों चिड़ियों के ऊपर कई सारे पैरासाइट्स का जीवन निर्भर करता है और इन पैरासाइट्स के ऊपर कई सारे आप कह सकते हैं डिकम्पोजर्स का जीवन निर्भर करता है। या फिर ऐसे हम कह सकते हैं कि एक पेड़ के ऊपर कई सारी चिड़ियां और कई सारी चिड़ियों के ऊपर कई सारे बाज और इन सबका जीवन निर्भर करता है। सो एक पेड़ जो है ये कई सारे जीवों को आश्रय दे रहा है, इसका मतलब इसका नंबर जो होगा, पेड़ का नंबर एक है, उससे ऊपर चिड़िया कई सारी है, उसके ऊपर फिर बाज कई सारे। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि यहां पर पिरामिड ऑफ नंबर्स इन्वर्टेड बनेगा, यानी उल्टा बनेगा, क्योंकि नीचे नंबर ऑफ मेंबर कम है और ऊपर जाने पर नंबर ऑफ मेंबर्स बढ़ जाते हैं। So this is basically pyramid of number inverted भी हो सकता है। इसका मतलब यहां से अगर आपके पास क्वेश्चन आता है कि pyramid of numbers can be, number का जो पिरामिड है वो हो सकता है, क्या हो सकता है? सीधा हो सकता है, उल्टा हो सकता है, नंबर ए सीधा हो सकता है, नंबर बी उल्टा हो सकता है, नंबर बी नंबर सी सीधा एवं उल्टा दोनों हो सकता है, या नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो आप क्या लगाओगे? सीधा और उल्टा दोनों हो सकता है, डिपेंड्स अपॉन द सर्कमस्टेंसेस कि कौन सा जीव प्रोड्यूसर है। जैसे मैं आपको बात बताऊं सपोज करो हमने आपको पहली क्लास में बताया था कि काउडंग जो है, गाय का जो गोबर, अगर उसका एग्जांपल लें, काउडंग का एग्जांपल लें हम, सो काउडंग जो बेसिकली होता है, एक काउडंग भी अपने आप में एक इकोसिस्टम होता है पूरा का पूरा। ये जो काउडंग है ये भी अपने आप में एक तरह का इकोसिस्टम है, क्योंकि इस काउडंग में क्या है, इस काउडंग में मिनरल्स हैं, न्यूट्रिएंट्स हैं, इसमें मॉइस्चर है, मॉइस्चर के अलावा कई सारे बैक्टीरिया हैं और दुनिया भर के फंगस वगैरह के एलिमेंट्स हैं। अब इस एक काउडंग पर कई सारे बीटल्स का जीवन निर्भर कर सकता है, कई सारे बैक्टीरिया की लाखों प्रजातियों का जीवन इस पर निर्भर कर सकता है, फंगस कई सारे, मतलब इस पर निर्भर कर सकता है जीवन। तो इस तरह से अगर आप इसका पिरामिड बनाएंगे तो कैसा बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा। क्यों? क्योंकि नीचे एक श्रृंखला है, नंबर एक है, और इस पर कई सारे बीटल्स का जीवन निर्भर करता है और उन बीटल्स पर कई सारे अन्य तमाम तरह के जीवों का निर-, जीवन निर्भर कर सकता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि पिरामिड सीधा बनेगा कि उल्टा बनेगा, whether pyramid would be upright और इट वुड बी इन्वर्टेड। ठीक है, ये हम नंबर ऑफ मेंबर्स से देख सकते हैं कि कितने नंबर ऑफ मेंबर्स किसके ऊपर आश्रित हैं। चलिए बात करते हैं पिरामिड ऑफ बायोमास की। ये दूसरे टाइप का पिरामिड होता है। अब तो पिरामिड ऑफ नंबर हमने देख लिया, बायोमास का मतलब कि कितना, अ, वजन है, कितना मास कितना है, ये जो बायोटिक मास है ये कितना है। जैसे इस पिक्चर में आप देख सकेंगे पिरामिड ऑफ बायोमास अपराइट कब होता है, तो यहां पर ग्रेजिंग फूड चेन आप देख रहे होंगे कि, या फिर आप लैंड, लैंड वाली फूड चेन देख रहे होंगे जो स्थल पर फूड चेन होती है उसकी बात हम कर रहे हैं। तो प्रोड्यूसर में अगर हम बात करेंगे, प्रोड्यूसर में क्या है हमारे पास, प्रोड्यूसर में हमारे पास घास है, ग्रासेस है। तो देखो 1000 किलोग्राम ग्रास है। अब उस 1000 किलोग्राम ग्रास को अपने जीवन में, जीवन काल में ये एक भैंस, ये एक खरगोश और ये एक हिरण मिलकर के बहुत जल्दी खा जाएंगे। ठीक है, अब इन ऐसे कई सारे हिरणों को ये वुल्फ खा जाता है अपने जीवन में, ऐसे कई सारे खरगोश को ये वुल्फ खा जाता है अपने जीवन काल में, ऐसे कई सारे वुल्फ्स को ये टाइगर खा जाता है। तो आप समझ रहे हैं कि मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स नीचे ज्यादा है, वजन बायोमास जो है नीचे ज्यादा है, नंबर ऑफ मेंबर्स भी ज्यादा है और इसी वजह से बायोमास भी ज्यादा है, बिकॉज घास का बायोमास कितना है 1000 किलोग्राम, फिर इसका वजन कितना हो गया 100 किलोग्राम, फिर उससे 10 किलोग्राम, फिर इससे 1 किलोग्राम। इस तरह से एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है, यानी बायोमास का नंबर जो है नीचे ज्यादा है, वजन ज्यादा है, उससे कम, फिर ऊपर, फिर उससे कम, फिर उससे कम, ऐसे करके ये ट्रांसफर हो रहा है। तो यहां पर पिरामिड ऑफ बायोमास कैसा बनेगा, अपराइट बनेगा, यानी सीधा बनेगा। अब पिरामिड ऑफ बायोमास सीधा तो बन गया भाई, आपने देख लिया। क्या पिरामिड ऑफ बायोमास उल्टा हो सकता है? सो डेफिनेटली हो सकता है। कैसे हो सकता है, चलिए देख लेते हैं। देखिए पिरामिड ऑफ बायोमास इन्वर्टेड कब हो सकता है, उल्टा कब हो सकता है। यहां आप अगर देखेंगे देखिए पिरामिड ऑफ बायोमास उल्टा कब हो सकता है? जब हम एक्वेटिक फूड चेन में जाएंगे, एक्वेटिक यानी जलीय खाद्य श्रृंखला में जाएंगे, तो हमको यहां पर देखने को मिलेगा कि, अ, जलीय क्षेत्र के लिए या एक्वेटिक इकोसिस्टम के लिए जो पिरामिड ऑफ बायोमास है इट कैन बी इन्वर्टेड, ये उल्टा हो सकता है। कैसे हो सकता है? क्योंकि यहां पर आप देख रहे हैं प्रोड्यूसर्स है, प्रोड्यूसर का मतलब ये फाइटोप्लैंक्टन्स है। कौन है? फाइटोप्लैंक्टन्स है। फाइटोप्लैंक्टन के ऊपर आपके जू प्लैंक्टन होंगे, जू प्लैंक्टन को खाएंगी ये छोटी फिशेस और छोटी फिशेस को खाएंगी ये बड़ी फिशेस। बड़ी फिशेस का बायोमास सबसे ज्यादा, उसके बाद छोटी फिशेस का, और इनका बायोमास सबसे कम होता है फाइटोप्लैंक्टन्स का। So basically you can say कि यहां पर जो पिरामिड ऑफ बायोमास है ये उल्टा बनेगा, कहां का? एक्वेटिक का। सो एक्वेटिक का पिरामिड ऑफ बायोमास अगर आपसे पूछे so it can be inverted, ये आपका आंसर होगा, ये उल्टा हो सकता है। नेक्स्ट चलिए हम बात कर लेते हैं पिरामिड ऑफ एनर्जी की। देखिए यही एक पिरामिड है, कई बार क्वेश्चन यहां से पूछा जा चुका है। ये एक पिरामिड ऐसा, देखिए अभी आपने देखा कि पिरामिड ऑफ नंबर में भी अपराइट पिरामिड भी है, उल्टा पिरामिड भी है और सीधा पिरामिड भी है। पिरामिड ऑफ बायोमास में भी उल्टा और सीधा दोनों तरह के पिरामिड हैं। सिर्फ एनर्जी का पिरामिड जो है यही एक ऐसा पिरामिड है, इट ऑलवेज बी अपराइट, ये हमेशा सीधा, ये हमेशा सीधा ही रहेगा, ये कभी उल्टा नहीं हो सकता। It can never be inverted, it will always be upright, हमेशा सीधा ही रहेगा। क्यों रहेगा? बिकॉज ये जो ट्रॉफिक लेवल्स होते हैं, जो पोषण के स्तर होते हैं, यहां पर एक रूल कार्य करता है, ऊर्जा का एक नियम कार्य करता है कि नीचे वाले ट्रॉपिक लेवल से ऊपर वाले ट्रॉपिक लेवल पर सिर्फ 10% ऊर्जा ही स्थानांतरित होती है। Only 10% energy can be transferred from lower trophic level to upper trophic level, because जो 90% ऑफ एनर्जी है उसमें से उस जीव को अपने जीवन को चलाने के लिए भी तो ऊर्जा चाहिए। फॉर एग्जाम्पल सपोज करो कि कोई भी हिरण है, उसने एक दिन में 10 किलोग्राम घास खा ली, सपोज करो। अब क्या वो 10 किलोग्राम घास से उसको जितनी कैलोरी मिली, मान लो 1 किलो घास से उसको 100 किलो कैलोरी मिल रही है, अब इस या फिर 1000 किलो कैलोरी मिल रही है। अब 10 किलोग्राम घास से उसको 10,000 किलोग्राम, 10,000 किलो कैलोरी मिल जाएगी। अब ये 10,000 किलो कैलोरी जो मिल रही है, क्या सारी की सारी 10,000 किलो कैलोरी हिरण के अंदर आ गई है और वो अगर कोई शेर उसको खा जाएगा तो उसके अंदर ट्रांसफर हो जाएगी घास की एनर्जी? नहीं होगी, क्योंकि आज भी उसने खाया है कितना, 10,000 किलो कैलोरी ली है, कल भी वो 10,000 किलो कैलोरी लेगा, परसों भी 10,000 किलो कैलोरी लेगा। ऐसे करते करते तो वो पूरे जीवन पर्यंत में पता नहीं लाखों करोड़ों किलो कैलोरी उसके ऊपर अंदर संरक्षित हो जानी चाहिए। बट ऐसा होता नहीं है, क्योंकि अगर मान लो एक दिन में वो 10,000 किलो कैलोरी को कंजम्पशन कर रहा है तो उसकी इंटरनल फंक्शनिंग में भी तो कैलोरी खर्च हो रही है, क्योंकि उस भोजन को पचाने में ही 50% ऊर्जा लग जाती है, 50 से 60% ऊर्जा।
जैसे हम लोगों के केस में भी यही होता है, हम लोग जितना खाना खाते हैं उस खाना, उस खाने को पचाने में ही 50 टू 60% एनर्जी हमारी लग जाती है। वही एनर्जी जो उस खाने से ही मिल रही है, उसी एनर्जी का 50 से 60% उसी खाने को पचाने में लग जाता है जहां से वो मिल रही है। इसके अलावा हम लोग एक्सक्रीशन करते हैं, हम लोग रनिंग करते हैं, हम लोग दौड़ते भागते हैं, ऊर्जा को, जैसे मैं आपको क्लास पढ़ा रहा हूं, एनर्जी वेस्ट हो रही है, एनर्जी खर्च हो रही है, वेस्ट तो नहीं कहेंगे, खर्च हो रही है, ठीक है। सो एनर्जी खर्च हो रही है, सो इन्वेस्ट बोल देते हैं, ठीक है, एनर्जी इन्वेस्ट हो रही है। तो एनर्जी यहां पर भी खर्च हो रही है। हम लोग जब बोलते हैं, खाते हैं, पीते हैं, हर जगह पर एनर्जी लग रही है। हमारे इंटरनल ऑर्गन्स जो चल रहे हैं, दिल हमेशा धड़क रहा है, हमारे लंग्स काम कर रहे हैं, हमारा गला काम कर रहा है, ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है बॉडी में, हर तरह से एनर्जी का कंजम्पशन हो रहा है। आपकी कोई भी मसल अगर वर्क कर रही है तो वहां पर भी कैलोरी बर्न हो रही है। तो इस तरह से हमारी कैलोरी जो है खर्च हो जाती है। तो वो पूरी एग्जैक्ट कैलोरी ट्रांसफर नहीं होती। कितनी ट्रांसफर होती है? Only 10% can be transferred from one trophic level to another trophic level. This is known as 10% rule. इसको 10% का नियम कहते हैं, इसमें ऊर्जा सिर्फ 10% ही ट्रांसफर होती है एक इस ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल पर। सो, इसीलिए जितनी ऊर्जा नीचे होगी, सपोज करो यहां 1000 किलो कैलोरी ऊर्जा है तो यहां सिर्फ 100 किलो कैलोरी बचेगी, यहां सिर्फ 10 किलो कैलोरी बचेगी और यहां 1 किलो कैलोरी ही पहुंचेगी। क्यों? क्योंकि 10% ऊर्जा ही एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल पर ट्रांसफर हो सकती है। यहां तक I hope आप सभी को क्लियर होगा। सो, अगर आपसे क्वेश्चन आता है कि एनर्जी का कौन सा ऐसा पिरामिड है जो, जो कभी भी उल्टा नहीं हो सकता, which pyramid can not be inverted? Energy का pyramid, it will always be upright, ये हमेशा सीधा ही रहेगा, ये उल्टा नहीं हो सकता है। यहां तक आप सभी को क्लियर होगा। अब चलिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज मैं आपसे बता देता हूं। जैसे जो ट्रॉपिक लेवल्स है, इसमें मैंने एक चीज आपको नहीं बताई। जैसे ट्रॉपिक लेवल में पोषण के जो स्तर होते हैं, इनमें भी कई सारे अलग-अलग लेवल होते हैं, अलग-अलग चरण होते हैं ट्रॉपिक लेवल में। ये भी थोड़ा सा समझ लीजिए आप लोग। जैसे हमने आपको बताया कि कोई वेजिटेशन है, जैसे कोई ग्रास हो गई या कोई ट्री हो गया, कोई पेड़ हो गया, ये क्या करता है, ये मिनरल्स लेगा, ये सनलाइट लेगा, सनलाइट लेगा, उसके बाद ये क्या लेगा, ये लेगा कार्बन डाइऑक्साइड, तो इसको चाहिए सनलाइट, ये लेगा कार्बन डाइऑक्साइड, ये लेगा न्यूट्रिएंट्स, मिनरल्स, ये लेगा वाटर। ये सब लेने के बाद ये फोटोसिंथेसिस करके क्या बनाएगा, एनर्जी बनाएगा, एनर्जी जनरेट करेगा। सो ये बेसिकली क्या है, प्राथमिक चरण है, प्राइमरी लेवल है ऊर्जा के प्रोडक्शन का। अब इस घास को या इस ट्री को कोई भी दूसरा व्यक-, दूसरा कोई भी जानवर या कोई व्यक्ति कंज्यूम करेगा, वो जो हर्बीवोर है, क्या है, हर्बीवोर है, यानी जो शाकाहारी है, तो शाकाहारी खा लेगा। तो ये हो गया, इसको बोलते हैं प्राइमरी प्रोड्यूसर, प्राइमरी प्रोड्यूसर।
क्योंकि ये अपना भोजन खुद बनाते हैं, अबायोटिक सब्सटेंसेस से बनाते हैं, तो इसीलिए इनको बोलते हैं स्वयं पोषी यानी ऑटोट्रॉप्स। ऑटोट्रॉप्स स्वयं पोषी, ये अपना भोजन खुद ही बनाते हैं। इसके बाद जो है सेकेंडरी, ये हो गया, ये हो गया प्राइमरी प्रोड्यूसर और ये हो गया प्राइमरी कंज्यूमर, क्योंकि ये इस प्रोड्यूसर को क्या कर रहा है, कंज्यूम कर रहा है। अब इसमें कोई हिरण है, कोई खरगोश है, जो भी शाकाहारी जीव है उसको आप रख सकते हैं। अब इस खरगोश को सपोज करो कोई लोमड़ी खा रही है, कोई फॉक्स खा रही है इसको, तो फॉक्स कैसी हो गई, प्राइमरी या सॉरी सेकेंडरी कंज्यूमर हो गई। क्या हो गई, सेकेंडरी कंज्यूमर हो गई, सेकेंडरी कंज्यूमर हो गई। बट ये कैसी हो गई, कार्निवोर हो गई। ये हर्बीवोर तो नहीं है, ये हो गई कार्निवोर। इसी तरह से कोई फॉक्स को कोई भेड़िया खा गया, वुल्फ कोई खा गया, तो ये भी, ये हो गया tertiary producer, tertiary consumer, sorry tertiary consumer. और इस भेड़िए को सपोज करो शिकार करके कोई ह्यूमन बीइंग खा गया, जो कि सबसे ऊपर फूड चेन में बैठा हुआ है टॉप लेवल पे, ठीक है। तो इस तरह से प्राइमरी प्रोड्यूसर, फिर प्राइमरी कंज्यूमर, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, फिर टर्शरी कंज्यूमर, ठीक है। तो हर्बीवोर, कार्निवोर और ओमनीवोर। ओमनीवोर का मतलब हम लोग ह्यूमन जो हैं ये क्या करते हैं, हम लोग फ्रूट्स भी खा लेंगे, हम लोग वेजिटेशन भी खा लेंगे और हम लोग मीट भी खा लेंगे, हम लोग कार्निवोर्स भी होते हैं। सो बेसिकली ये होते हैं हमारे ट्रॉपिक लेवल पोषण के स्तर, जहां पर कहां से स्टार्ट हो रही है, प्राइमरी लेवल के प्रोड्यूसर से स्टार्ट हो रही है, ऑटोट्रॉप से स्टार्ट हो रही है और जा कहां तक रही है, ओमनीवोर तक। लेकिन यहां पर आपको ध्यान देना है, जैसे मैं आपको एक बताता हूं सीक्वेंस में लिख करके, सपोज करो यहां पर ये प्राइमरी प्रोड्यूसर है, प्राइमरी प्रोड्यूसर प्राथमिक उत्पादक। इसके बाद जो सेकंड लेवल आता है हमारा, वो आ जाएगा प्राइमरी कंज्यूमर का, प्राइमरी कंज्यूमर का, फिर आ जाएगा सेकेंडरी कंज्यूमर का, फिर आ जाएगा टर्शरी कंज्यूमर का या टॉप कॉर्नी, ये सेकेंडरी कंज्यूमर जो हो जाएगा ये टॉप कार्निवोर हो जाएगा। इसके बाद ऊपर आ जाएगा ओमनीवोर, जो सबको खा सकता है, नीचे जितने सबको खा सकता है, ठीक है। इसके बाद फिर आ जाएगा ऊपर, इनको जब ये सब जब मर जाएंगे तो इनको सड़ाने गलाने के लिए जो आती है वो होती है डेट्रीवोर, डेट्रीवोर अपघटक जिसको बोलते हैं, ठीक है। ये वो होते हैं जैसे बैक्टीरिया, फंगस वगैरह। तो कोई भी इनमें से कोई भी डेड बॉडी अगर सड़ेगी गलेगी तो उसको सड़ाने गलाने का काम ये डेट्रीवोर ही करेंगे।
जैसे अर्थवॉर्म वगैरह, है ना, तो इस तरह की जो बैक्टीरिया वगैरह जो होते, फंगस वगैरह, ये क्या करेंगे, वापस से इनको सड़ा गला करके अबायोटिक सब्सटेंस में तोड़ देंगे। जैसे कोई जीव मर गया तो सबसे पहले सनलाइट क्या करेगी, उसको हीट दे करके उसका मॉइस्चर उड़ा देगी उसकी बॉडी से। जैसे पत्ता कोई गिर गया पेड़ से, सबसे पहले क्या होता है, धीरे धीरे करके उसका मॉइस्चर गायब हो जाता है, सूख जाता है वो। तो वाटर जो है वो इवेपोरेट हो गया, जो जल था वो निकल गया। उसके बाद जो बैक्टीरिया और फंगस ने अपना काम किया तो उसको वापस से कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स में तोड़ दिया। कार्बन अलग निकल गया, सल्फर अलग निकल गई, फास्फोरस अलग निकल गया, और जो न्यूट्रिएंट बचे उसको मिट्टी में जाकर के उसने मिला दिया। तो वापस से मिट्टी में वो न्यूट्रिएंट मिल गए जिसको इस प्राइमरी प्रोड्यूसर यानी घास ने या पेड़ पौधे ने मिट्टी से उठाया था। तो इसका मतलब जहां से फूड चेन स्टार्ट हुई वहीं पर जाकर के ये फूड चेन एंड हो गई। मतलब अबायोटिक से स्टार्ट हुई थी और अबायोटिक से ही एंड हो गई, है ना। जैसे तुलसीदास जी क्या कहते हैं, जीव है जीव आहारा, जीव ही जीवन का, जीव का आहार है। सो अबायोटिक से बायोटिक में गई और बायोटिक से वापस से अबायोटिक में आ गई। This is the life cycle. हर व्यक्ति की लाइफ साइकिल, हर व्यक्ति की, हर पेड़ पौधे की, हर जीव जंतु की लाइफ साइकिल यही है। जन्म भी किसी अजैविक ने दिया है और मृत्यु होने के बाद भी अजैविक ही बनना है। सो जीवन क्या है, बहुत क्षणिक है, अल्टीमेटली हम सबको अजैविक ही मिल जाना है, उसी मिट्टी में मिल जाना है, ठीक है। तो यहां से किसी पेड़ पौधे ने उठाया होगा जीवन को और उसको हम लोगों ने, हमारे माता पिता ने खाया, हमारे माता पिता से हम लोग हुए, हम लोगों के बाद हमारी अगली पीढ़ी होगी, और उसके बाद वापस से सबका एंड कहाँ जाना है, उसी अजैविक में जाना है, उसी अबायोटिक में जाना है। वापस से पानी उड़ जाएगा, वापस से कार्बन में कन्वर्ट हो जाएंगे, सल्फर अलग चला जाएगा, फास्फोरस अलग चला जाएगा, ठीक है, और जो बचेगी राख उसको मिला दिया जाएगा और वो न्यूट्रिएंट और मिनरल का काम करेगी ताकि और ज्यादा पेड़ पौधे और जीव जंतु वापस उसमें पनप सकें, जीवन ले सकें। So this is the life cycle जो हमें environment ecology सिखा देती है, ठीक है। सो जीवन अबायोटिक से स्टार्ट हुआ और अबायोटिक में ही खत्म हो गया। फिर भी हम अबायोटिक को क्या बोलते हैं, अजैविक है, इसमें जीवन ही नहीं है, ठीक है। सो ये था हमारी आज की क्लास। अभी देखिए कुछ बहुत इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चंस हैं अपार्ट फ्रॉम फिलोसफी, हम लोग थोड़े से क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपीएससी में पूछे जा चुके हैं लास्ट प्रीवियस ईयर्स में। जैसे ये क्वेश्चन 2014 में पूछा गया था। चलिए बात करते हैं इसमें क्या कह रहा है question, which one of the following is the correct sequence of food chain. Food chain का करेक्ट सीक्वेंस क्या है? देखो यहां पर कह रहा है diatoms, crustaceans, herrings, crustaceans, diatoms, herrings, diatom, herring, crustacean या क्रस्टेशियन, हेरिंग, डायटम। इनमें बेसिकली आपको एक सीक्वेंस बताना है कि भाई कौन सा सीक्वेंस सही है। फूड चेन हमने बताया था ना, एक सीक्वेंशियल वे में चलती है, स्ट्रेट लाइन में चलती है फूड चेन। तो आपको बताना है कौन किसका आहार है और कौन किसका भोजन है।
तो सबसे पहले डायटम्स क्या होते हैं? बेसिकली डायटम्स की अगर हम बात करें तो डायटम जो होते हैं, ये हम, ये डायटम जो होते हैं, जब हम एक्वेटिक इकोसिस्टम पढ़ेंगे तो एक्वेटिक इकोसिस्टम में जो प्रोड्यूसर होते हैं, प्राइमरी प्रोड्यूसर, जैसे हमारे यहाँ जो ग्रेजिंग फूड चेन है उसमें क्या होते हैं, वेजिटेशन होता है, भाई घास हो गया, पेड़ पौधे हो गए, ये अबायोटिक को बायोटिक में मिला रहे हैं। इसी तरह एक्वेटिक जो इकोसिस्टम होता है उसमें डायटम्स जो होते हैं ये अबायोटिक को बायोटिक में कन्वर्ट करते हैं। इसका मतलब डायटम्स बेसिकली क्या होते हैं, एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं। क्या होते हैं? एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं, पौधे होते हैं। तो कोई भी फूड चेन कहां से स्टार्ट हो रही है? एक्वेटिक प्लांट से, ये तो सही है, डायटम सही है, बट डायटम के हमको दो ऑप्शन मिलते हैं। डायटम्स तो सही है, डायटम्स के दो ऑप्शन है, diatoms crustacean herrings, diatom herring crustacean, यानी ये दोनों खत्म हो गए। एलिमिनेशन टेक्निक का यूज करेंगे तो ये दोनों खत्म हो गए। तो डायटम्स में बेसिकली हमने आपको बताया ना, जैसे फाइटोप्लैंक्टन आ जाते हैं। फाइटोप्लैंक्टन, फाइटोप्लैंक्टन का मतलब प्लांट है, जो एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं, फाइटोप्लैंक्टन आ जाते हैं, ठीक है। तो डायटम बेसिकली वो होते हैं, इनमें आपके यूनिसेलुलर एल्गी वगैरह आ जाते हैं, एल्गी जो होती है समुद्र में पाई जाती है, एल्गी वगैरह आ जाते हैं, है ना। कोकोलिपोथो लिथोफोर्स आ जाते हैं, कोकोलिथोफोर्स आ जाते हैं, ये सब साइनोबैक्टीरिया वगैरह आ जाती है, तो ये सब आ जाते हैं, जैसे ब्लू ग्रीन एल्गी वगैरह, साइनोबैक्टीरिया, है ना, तो ये सब आ जाते हैं। ये सब क्या है? ये पौधे हैं, बेसिकली वेजिटेशन है। इनको कौन खाता है? तो इनको खाएंगे जू प्लैंक्टन्स। आप समझना, फाइटोप्लैंक्टन को कौन खाएगा? जू प्लैंक्टन। जू प्लैंक्टन का मतलब ये बहुत ही सूक्ष्म जीव होते हैं समुद्र में पाए जाने वाले। सो फाइटोप्लैंक्टन बहुत छोटे छोटे प्लांट्स होते हैं जो ओशन में पाए जाते हैं, और जू प्लैंक्टन बहुत छोटे छोटे जीव होते हैं जो समुद्र में पाए जाते हैं। और ये जू प्लैंक्टन जो होते हैं इनका जीवन आधारित होता है इन्हीं फाइटोप्लैंक्टन पर। बेसिकली ये वेजिटेबल, वेजिटेशन क्या बोलते हैं उसको, हर्बीवोर होते हैं, ठीक है। तो जू प्लैंक्टन होते हैं, इन जू प्लैंक्टन को खाती है फिशेस, मछलियां। इन मछलियों को खाएगी और बड़ी मछलियां, और उनको खाएंगे हम लोग, ह्यूमंस, है ना। तो ये एक्वेटिक फूड चेन है। फाइटोप्लैंक्टन को जू प्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन को फिशेस, फिशेस को बड़ी फिशेस और बड़ी मछलियां। तो फाइटोप्लैंक्टन में ये जो डायटम्स है ना, बेसिकली ये फाइटोप्लैंक्टन्स में आ जाते हैं। तो इसका मतलब ये तो सही है, लेकिन अब हेरिंग्स आएगा कि क्रस्टेशियन आएगा? देखो जो हेरिंग होते हैं ये बेसिकली आप कह सकते हैं इसमें फिशेस वगैरह आती हैं, फिशेस वगैरह आती तो हेरिंग्स तो नहीं होगा, बीच में क्रस्टेशियन आएगा, तो क्रस्टेशियन यहां पर है। इसका मतलब डायटम्स, क्रस्टेशियन और हेरिंग्स, ऐसे कॉमन सेंस का इस्तेमाल करते हुए आप इसको सॉल्व कर सकते हैं एलिमिनेशन टेक्निक से। हालांकि जिसने नहीं पढ़ा होगा उसको बिल्कुल नहीं पता होगा कि भाई कॉमन सेंस कैसे काम करेगा। यहाँ पे डायटम्स ही नहीं पता है किसी को, अगर हेरिंग्स ही नहीं पता है कि भाई हेरिंग्स में क्या आते हैं, मछलियां आती हैं कि नहीं आती हैं। क्रस्टेशियन में क्या आते हैं? क्रस्टेशियन में बेसिकली एंथ्रोपॉड्स वगैरह आते हैं, लार्जर नंबर एंथ्रोपॉड्स वगैरह आते हैं, जिसमें जैसे आपके क्रैब्स हो गया, केकड़ा हो गया, लॉबस्टर हो गया, ओएस्टर हो गया, ये सब आपके आते हैं किसमें? ये सब क्रस्टेशियन में आते हैं। तो डायटम्स में आपके बेसिकली ऐसे याद रखो सिंपल भाषा में, डायटम्स का मतलब फाइटोप्लैंक्टन, फाइटोप्लैंक्टन का मतलब एक्वेटिक प्लांट, जलीय वनस्पति। क्रस्टेशियन का मतलब क्रैब्स वगैरह, केकड़े वगैरह, है ना, ओस्टर, लॉबस्टर, क्रैब्स, ये सब आते हैं। हेरिंग्स में फिशेज आ जाती हैं। तो यही आपका सही सीक्वेंस है क्या कि फाइटोप्लैंक्टन को ये क्रैब्स वगैरह खाएँगे, इनको खा जाएगी मछली, लॉबस्टर ओएस्टर को, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग देखेंगे तो ए नंबर इसमें सही है, यही ए नंबर ही सही है, यही करेक्ट फूड चेन। ये यूपीएससी 2014 का क्वेश्चन। अभी देखो लोग कहते हैं यूपीएससी क्वेश्चन रिपीट नहीं करती, भाई करती है रिपीट, ऐसा कुछ नहीं। आप लोग क्वेश्चन को अच्छे से अगर एनालाइज करोगे, क्वेश्चन पेपर को, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को, तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ यूपीएससी रिपीट करती है, बट रिपीट ऐसे नहीं करती पीसीएस की तरह कि एज इट इज एग्जैक्टली उठा के क्वेश्चन दे दिया, उसी टॉपिक से क्वेश्चन पूछ लेंगे वो। देखो <clears throat> 2014 में क्वेश्चन आया, अभी रुको मैं आपको दिखाता हूं, आगे बढ़ जाओ। इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से समझो क्या कह रहा है, इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखो। ये क्वेश्चन 2021 में यूपीएससी में आया, कह रहा है consider the following kinds of organisms, निम्न प्रकार के जीवों को कंसीडर करो। क्या है? Copepods, cyanobacteria, diatoms and foraminifera. देखो भाई कुछ गिने, कुछ सुने सुने से नाम आपको दिखे इसमें? अरे साइनोबैक्टीरिया अभी इससे जस्ट पहले हमने आपको बताया, cyanobacteria, blue green algae, diatoms अभी हमने आपको बताया, डायटम्स का मतलब वेजिटेशन है ना, फाइटोप्लैंक्टन्स। तो ये बेसिकली कह रहा है consider the following kinds of organisms, इन जीवों को कंसीडर करो। फिर क्या कह रहा है, which of the above are primary producers in the food chains of ocean. Primary producer कौन होते हैं? वो जो अबायोटिक को बायोटिक में कन्वर्ट करें, मतलब ग्रासेस, मतलब पेड़ पौधे, मतलब प्राइमरी प्रोड्यूसर्स। तो प्राइमरी प्रोड्यूसर कौन सा है? साइनोबैक्टीरिया है ना, अभी हमने आपको बताया ब्लू ग्रीन एल्गी, भाई ये प्लांट ही तो है एक तरह का। डायटम्स अभी हमने आपको बताया क्या होते हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स, प्लांट ही तो होते हैं। तो आपको साइनोबैक्टीरिया और डायटम तो मिल गए दोनों, तो दो और तीन सही है, बाकी कहीं पर आप एलिमिनेट करके हटा दो इनको, सारे खत्म हो गए। तो ऐसा नहीं यूपीएससी क्वेश्चन रिपीट नहीं करती है, ये एग्जाम्पल हमने आपको दिया। इससे पहले अगर वीडियो आप देखेंगे ना, उसमें भी मैंने आपको इस तरह के कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं, पहले के प्लेलिस्ट में वीडियो जो पड़े हुए हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि इस तरह से दिमाग खोल करके यूपीएससी के पेपर को सॉल्व किया जाता है। While you are reading your PYQs, previous year question papers, अपना दिमाग हमेशा खोल के रखो। वो जो इंपॉर्टेंट टर्म्स मिले ना, जो कभी नहीं सुने थे आप, पढ़ लो भाई उनके बारे में थोड़ा सा। उससे होगा ये कि कभी वही टर्म्स अगर पूछ लिए गए, भले ही क्वेश्चन एज इट इज ना मिले, बट उन टर्म्स के ऊपर क्वेश्चन इस तरह से आते हैं। या आपने देखा 2014 का क्वेश्चन 2021 में रिपीट हुआ है, ठीक है, सात साल बाद, सात या आठ साल बाद, ठीक है, सात साल बाद रिपीट कर दिया उसने। इस तरह से करते हैं। ऐसे कई सारे क्वेश्चन मैंने आपको लास्ट क्लासेस में भी दिखाए थे, दो तीन क्वेश्चंस, तो आप जाकर के प्लेलिस्ट में देख सकते हो। तो इस तरह से ये रही हमारी आज की क्लास, ठीक है। आई होप आप सभी को क्लास समझ में आई होगी।
ठीक है, तो आज की क्लास में आने के लिए, हमें ज्वाइन करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारी ये सीरीज कंटिन्यूअसली डेली चलती रहती है 10 से 11 बजे सुबह, ठीक है। तो आप सभी हमसे जुड़िए और environment ecology पढ़ने का आनंद लीजिए, ठीक है। तो study iq pcs में आने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।